Hello my dear students, my dear students, कई सारे students जो है मुझे बार बार मैसेज करके सर ये बोल रहे थे कि मुझे numerical बनाने में प्रॉब्लम हो रही है सर। तो मैं उन सभी students के लिए जो है एक सॉल्यूशन लेकर के आया हूं आप सभी के लिए सामने, क्योंकि numerical बनाने के वक्त my dear calculation सबसे मेन बात होती है। बहुत सारे बच्चों को फॉर्मूलाज याद होता है my dear, लेकिन उसके बाद भी वो कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं। उसका सबसे मेन कारण एक ये होता है कि क्वेश्चंस में यूनिट कन्वर्ज वो नहीं कर पाते हैं my dear. कई सारे डेटा दे रखे हैं सेंटीमीटर में, कई सारे मीटर्स में, मिलीमीटर में, और वो एज इट इज वैसे ही रख देते हैं फॉर्मूला के अंदर और वो गलती कर बैठते हैं my dear. तो इसलिए सबसे पहला आपका काम होता है कि आप जितनी भी डेटा दी गई है सभी की सभी डेटा को आप सेम यूनिट में कन्वर्ट करें my dear. यानी कि एसआई सिस्टम जो हम लोग का है सभी के सभी को आप एसआई सिस्टम में कन्वर्ट कर दें my dear, तभी जाकर के आप कैलकुलेशन सही से कर पाएंगे और आपका आंसर जो है मैच हो पाएगा my dear. उसी के लिए मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं कि हमारे physics के numerical को सॉल्व करने के लिए कुछ मैथ्स के जो कन्वर्जिंग वाले फॉर्मूलेज हैं ये आपको याद होने चाहिए my dear. बहुत सारे students को आता भी है, लेकिन जिन्हें नहीं आता है my dear वो जरूर से जरूर इस चीज़ को, इस कॉन्सेप्ट को सीखेंगे my dear. चलिए शुरू करते हैं अपना my dear आज का क्लास। देखेंगे पहला नंबर जो फॉर्मूला मैं आपके लिए लेकर आया हूँ कन्वर्जन के लिए, unitconversion के लिए, वो वन मीटर is equal to कितना होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर होता है। ये अब बचपन से आपको पता है, लेकिन वन मीटर is equal to कितना होता है, वन थाउजेंड मिलीमीटर होता है। ये क्या लिखा हो गया है my dear, millimetre. M M का मतलब होता है मिलीमीटर, ठीक है। तो एक मीटर के बराबर हो गया सौ सेंटीमीटर या एक हजार मिलीमीटर। अब ये तो हम लोग हो सकता है जानते हैं, लेकिन my dear questions जब आती है numerical तो वहां पे सेंटीमीटर में डेटा दिया होता है और हमें उसे मीटर में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो जो दूसरा नंबर देखेंगे आपका फॉर्मूला है वन सेंटीमीटर is equal to होता है टेन के power minus two metre my dear. देखिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है तो आप क्या कीजिए, आप टेन के पावर माइनस टू से जस्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए। जैसे मैं आपको एग्जांपल लेकर के बताता हूं कि मान लीजिए लिखा हुआ है फाइव सेंटीमीटर, क्या लिखा है, फाइव सेंटीमीटर लिखा है। अब मैं आपको बोल रहा हूं कि नहीं, नहीं आप इसे मीटर में बताइए। तो अगर मैं मीटर में बताने के लिए जाऊंगा my dear, तो अगर मैं मीटर में बताने के लिए जाऊंगा तो मैं बोलूंगा कि फाइव सेंटीमीटर था, उस सेंटीमीटर के लिए हम मीटर में बदलना है तो टेन के पावर माइनस टू से हमने फाइव में क्या कर दिया, टेन के पावर माइनस टू से जस्ट मल्टीप्लाई कर दिया। तो मल्टीप्लाई कर देंगे तो किसमें बदल जाएगा, ये आपका मीटर में बदल जाएगा। तो फाइव इंटू टेन के पावर माइनस टू मीटर हो जाएगा। तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हम दस के पावर माइनस दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं टेन के पावर माइनस टू से। यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है और मैं आपको बता रहा हूं पूरे physics में सबसे ज़्यादा my dear यही इस्तेमाल होने वाला है कि सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करें तो क्या करें, तो बच्चे 100 से भाग दे देते हैं। My dear आप वैसे कीजिएगा तो थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। तो आप क्या करेंगे, आप जस्ट 10 के पावर माइनस दो से गुना करा दीजिएगा, मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। जो भी सेंटीमीटर में लिखा होगा उसमें 10 के पावर माइनस दो से जैसे गुना कराएंगे वो मीटर में बदल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग my dear, देखेंगे थर्ड नंबर आपके लिए क्या रखा है। थर्ड नंबर देखिए वन मिलीमीटर, वन मिलीमीटर देखिए सेंटीमीटर में यहाँ दो गो जीरो था तो पावर दो आया है माइनस का, मिलीमीटर में तीन गो जीरो है तो यहाँ पावर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा my dear. तो one millimetre is equal to क्या हो जाएगा, टेन के power minus three metre my dear. आगे देखेंगे आप सभी के लिए चौथा नंबर कन्वर्जन के लिए फॉर्मूला क्या मैंने रखा है, देखेंगे one centimetre square is equal to ten का power minus four metre square होता है my dear. और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जिस तरीके से ये फॉर्मूला सबसे ज़्यादा यूज होगा one centimetre is equal to ten के पावर माइनस टू मीटर, उसी तरीके से one centimetre square is equal to ten के power minus four metre square भी इस्तेमाल होने वाला। मैंने इसके लिए आपको एग्जाम्पल भी देखा रखा है कि अगर मान लीजिए कि दो सेंटीमीटर स्क्वायर लिखा है और इसको मीटर में बदलना है तो हमको जस्ट क्या करना है, दो में टेन के पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई करवा दीजिए। देखिए एक सेंटीमीटर बराबर टेन के पावर माइनस फोर, बोला सर ये सेंटीमीटर बराबर टेन का पावर माइनस टू था, अगर हमें इसका स्क्वायर करना है तो हम इसका भी स्क्वायर कर देंगे, तो दो यहाँ के दो कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, तो ये वाला हमें मिल जाने वाला है। तो अगर सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में बदलना है तो आप टेन के पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन के पावर माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे किसको, सेंटीमीटर का स्क्वायर, अगर या स्क्वायर लगा हुआ है my dear तब आप करेंगे, अगर स्क्वायर नहीं है तो केवल टेन का पावर माइनस टू ये वाला करेंगे मल्टीप्लाई में। आगे बढ़ते हैं my dear, आप सभी के लिए पांचवा नंबर फॉर्मूला, ये आपको बचपन से पता है, वन किलोमीटर is equal to कितना होता है, वन थाउजेंड मीटर होता है। वन किलोमीटर is equal to क्या होता है, वन थाउजेंड मीटर होता है। आगे बढ़ते हैं छह नंबर, छठा नंबर फॉर्मूला आप सभी के लिए देखेंगे क्या कहता है। ये देखिए वन इंच is equal to, एक इंच is equal to कितना होता है, two point five four centimetre होता है। अप्रॉक्स कैलकुलेशन करने के लिए हम लोग एक इंच को ढाई सेंटीमीटर मान लेते हैं, लेकिन याद रखिए वो एडजेक्ट नहीं हुआ, वो अप्रॉक्स हुआ, लगभग लगभग मान हुआ, लेकिन सही मान क्या होता है, दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर। एक इंच में कितना सेंटीमीटर, दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर होता है my dear. इसी तरीके से एक फुट में कितना इंच होता है, बोला एक फुट में my dear बारह इंच होता है। देखेंगे एक फुट में कितना इंच होता है, बारह इंच होता है। एक फुट में कितना इंच हो जाएगा my dear, बारह इंच हो जाने वाला है my dear. आगे बढ़ते हैं हम लोग, सात हमारे हो गए, अब आठवीं की तरफ बढ़ते हैं। देखेंगे आठवां नंबर क्या है आप सभी के लिए।
आठ नंबर देखिए क्या है। आठ नंबर कहता है my dear आप सभी के लिए कि वन मीटर is equal to कितना होता है, three point two eight foot होता है। एक मीटर की वैल्यू कितनी, किसके बराबर होती है, सवा तीन फुट के बराबर होती है। देखिए फिर से हम लोग अप्रोक्स कैलकुलेशन कर लेंगे कि वन मीटर की value three point two eight foot हो जाती है my dear, ठीक है। पर ऐसा जो है कभी भी आप अगर कपड़ा मीटर खरीदने जाएंगे my dear तो वहाँ पे आप गलती मत, मत करेंगे। कपड़ा जब खरीदने जाएंगे तो दुकानदार से आप बोलेंगे कि दुकानदार आपको बोलेगा कि सवा तीन फुट का ही एक मीटर होता है। सुनिए मेरी बात my dear, धोखा करते हैं दुकानदार कपड़े वाले, हमारे साथ हमेशा धोखा करते हैं। आप देखेंगे सवा तीन फीट का हम लोग को एक मीटर वो लोग बता देते हैं, लेकिन एक्चुअली में आप देखिएगा तो थ्री पॉइंट टू फाइव होगा तब ना, फाइव होगा तब तो सवा तीन होता, लेकिन ये एट है my dear, थोड़ी वैल्यू ज़्यादा है, तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री इतनी वैल्यू ज़्यादा है my dear. आ रही है बात समझ में? तो अगर हम लोग को ज़्यादा मीटर कपड़ा तो कहीं ना कहीं कुछ फ़र्क पड़ जाएगा, तो कहीं ना कहीं आपको दो सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर कपड़ा वो लोग आपको कम ही काट के दे देते हैं और हम लोग उसे मान के लेके आ जाते हैं। लेकिन एक्चुअली में ये होता है, उनके पास जो मीटर होती है ना, वो छोटी मीटर मान के चलते हैं, वो लोग छोटा वाला मीटर रखते हैं जिसमें सवा तीन मीटर को ही, सवा तीन फुट को ही वो एक मीटर मानते हैं my dear. तो इससे वो लोग थोड़ा सा मुनाफा अलग से भी कमा लेते हैं my dear. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ये नाइन नंबर देखते हैं। नौवां आपका फॉर्मूला क्या है, एक क्विंटल बराबर होता है हजार किलोग्राम, एक सौ किलोग्राम, बल्कि एक क्विंटल में कितना होता है my dear, सौ किलोग्राम होता है एक क्विंटल में। ये आप बचपन से जानते होंगे, घरों में आपने सुना होगा, एक क्विंटल में सौ केजी होता है। लेकिन एक टन में कितना केजी होता है, तो एक हजार किलोग्राम होता है। याद रखिए एक टन में कितना किलोग्राम, एक हजार। और कई बार इस टन के पहले मीट्रिक भी लगा होता है कि एक मीट्रिक टन कितना होता है। बोला मीट्रिक लगा दीजिए या नहीं लगाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो टन का टन ही रहेगा। एक ton is equal to thousand K G, एक हजार किलोग्राम होता है हमारे। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर फॉर्मूला आप सभी के लिए देखते हैं क्या है। एक पाउंड की वैल्यू होती है zero point four five K G my dear, zero point four five K G एक पाउंड की वैल्यू होती है। बोला सर इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं, तो नॉर्मली जो है इसका इस्तेमाल हम लोग करते नहीं हैं, लेकिन कई बार आप ऐसा देखेंगे कि आप केक वगैरह खरीदने जाएं my dear, cake की दुकान पर खास करके अगर आप जाएं तो आपको जो है ये पाउंड की कहानी होती है वहाँ पे। तो आपसे बोला जाएगा, आपसे बोलेगा दुकानदार my dear कि कितना पाउंड का चाहिए, तो आप बोलेंगे कि हमें तो दो पाउंड का चाहिए। तो आप जैसे दो पाउंड बोलेंगे तो आपके हिसाब से क्या हो जाना चाहिए था वैल्यू my dear, वो उसके एक केजी हो जाएगा। देखेंगे ध्यान से सुनिएगा, अगर दुकानदार बोलेगा, मैं फिर बोल रहा हूँ, देखिए यहाँ पे लोग चोरी कैसे करते हैं हम लोग के साथ। एक पाउंड की जो वैल्यू है वो zero point four five four K G है, मतलब कि अगर इसको मैं ग्राम में बदलूं तो ये चार सौ चौवन ग्राम है। अब ध्यान से देखिए, एक पाउंड की वैल्यू कितनी ग्राम है, चार सौ चौवन ग्राम। और इसको हम लोग को वो बोलते हैं, वो लोग दुकानदार बोलते हैं कि एक पाउंड का मतलब होता है आधा किलो, यानी कि आधा केजी का मतलब हो गया कि 500 ग्राम। अब ये है एक्चुअली में चार सौ चौवन ग्राम और हमें वो बोला जा रहा है कि 500 ग्राम, और हम मान भी लेंगे। और वहाँ जब केक खरीदेंगे तो अगर आप देखेंगे तो 500 ग्राम का रेट आपसे ले रहे हैं, लेकिन आपको सामान दे कितना रहे हैं, चार सौ चौवन ग्राम में दे रहे हैं। आप सपोज कीजिए कि आपने दो पाउंड लिया है, तो दो पाउंड का मतलब हो गया कि लगभग लगभग आपने 900 ग्राम ही लिया है my dear. आप ध्यान से समझिए, लगभग दो पाउंड का मतलब कि आपको दिया है उसने 900 ग्राम केक और आपसे पैसा ले रहा है कितने ग्राम का, 1000 ग्राम का केक, यानी एक किलो का आपका पैसा ले लिया और आपने 100 ग्राम केक यहाँ पे लूज कर दिया है my dear. तो ये सीधा सीधा प्रॉफिट वो लोग कमा ले जाते हैं। ये सब टेक्निक है my dear, चीज़ें वो लोग छुपा के रखते हैं, तो इस चीज़ को आपको पता होना चाहिए my dear. आगे बढ़ते हैं, देखेंगे 12 नंबर आप सभी के लिए क्या है। 12 नंबर जो फॉर्मूला है आप सभी के लिए वो देखेंगे, 180 डिग्री बराबर क्या होता है, पाई रेडियन होता है। 180 डिग्री बराबर कितना होता है, पाई रेडियन होता है my dear. अब चाहें तो आप कन्वर्जन कर सकते हैं कि सर वन डिग्री बराबर क्या होगा, तो वन डिग्री बराबर हो जाएगा, ये 180 जाके इधर डिवाइड कर जाएगा तो पाई के नीचे 180 आ जाएगा, तो इतना रेडियन हो जाएगा my dear. तो एक डिग्री बराबर pi by pi by 180 radian हो जाएगा, पाई बाई 180 रेडियन हो जाएगा। और इसका उल्टा भी हम चाहें तो कर सकते हैं कि सर वन रेडियन बराबर कितना होगा, तो वन रेडियन is equal to हो जाएगा 180 डिवाइड बाई पाई, इतनी डिग्री हो जाएगा। ये पाई अगर इधर आके डिवाइड कर जाएगा, 180 के नीचे पाई 180 के नीचे डिवाइड करेगा तो रेडियन की वैल्यू निकलेगी, और अगर 180 पाई के नीचे डिवाइड करेगा, ये इसके नीचे जाएगा तो एक डिग्री की वैल्यू मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, तेरह नंबर फॉर्मूला देखेंगे। थर्टीन नंबर फॉर्मूला आप सभी के लिए क्या है, देखिए तेरह नंबर फॉर्मूला कहता है कि एक माइक्रोमीटर का मान जो होता है वो टेन के पावर माइनस सिक्स मीटर के बराबर होता है। बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में अगर आप खास करके देखेंगे physics के अंदर तो माइक्रो में वैल्यूज आपको बहुत जगह दी गई होती है my dear, तो आपको ये कन्वर्जन करने आना चाहिए। मैं फिर बोल रहा हूँ, बच्चे न्यूमेरिकल में इसलिए फंसते हैं कि उनको ये चीज़ें पता नहीं होती हैं, तो ये आपको हर हाल में आनी चाहिए my dear. Micro का मतलब होता है टेन का पावर माइनस सिक्स, और यहाँ जो मीटर लगा हो, मीटर का मीटर यहाँ हमने लगा दिया, तो माइक्रो का मतलब है टेन का पावर माइनस सिक्स। ये जो इस टाइप से लिखा हुआ है ये इसको हम लोग म्यू पढ़ते हैं। इसको क्या पढ़ते हैं, म्यू। और ये रिप्रेजेंट करता है किसको, माइक्रो को रिप्रेजेंट करता है, माइक्रो को। तो एक माइक्रोमीटर का मतलब हो गया टेन के power minus six metre my dear. इसी तरीके से जो चौदह नंबर फॉर्मूला आप सभी के लिए सामने है वो कहता है वन नैनोमीटर। ये एनएम का मतलब, एन का मतलब है नैनो, वन नैनोमीटर का मतलब है टेन का पावर माइनस नाइन मीटर, यानी ये नैनो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टेन के पावर माइनस नाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है कौन, नैनोमीटर। अब लास्ट फॉर्मूला आप सभी के लिए क्या कहता है, ध्यान से देखेंगे, one angstrom is equal to होता है One angstrom is equal to क्या होता है my dear, ये देखेंगे one angstrom is equal to ten का पावर माइनस टेन होता है। वन एंगस्ट्रॉन की वैल्यू किसके बराबर होती है, टेन के पावर माइनस टेन मीटर के बराबर होती है। और एंगस्ट्रॉन को ए के पावर जो जीरो लगाया है इसको ए नॉट पढ़ते हैं, तो ए का पावर अगर जीरो लिख दिया गया हो तो इसको एंगस्ट्रॉन पढ़ेंगे, तो एक एंगस्ट्रॉन की वैल्यू टेन की पावर माइनस टेन मीटर होती है। माय डियर students, आशा करता हूं कि आपको ये फॉर्मूला आपको काफ़ी पसंद आया होगा, आपको सब कुछ ये अच्छा लगा होगा और आप आसानी से ये चीज़ें आप याद कर पाएंगे my dear, जिससे कि आप बहुत शानदार तरीके से physics के सारे numerical my dear कर पाएँ। तो मिलते हैं my dear हम लोग अपने अगली क्लास में।